So hey guys, hope you all are good today. So आज की वीडियो में हम बात करेंगे modbus के बारे में। बहुत सारे मेरे पास रिक्वेस्ट है, जब मैंने modbus के तीन वीडियो डाले थे कि sir R S four eight five, R S four eight five, तो आज उसके बारे में बात करेंगे कि modbus और RS485 में क्या डिफरेंस है और मैं क्यों RS485 पे वीडियो लेके नहीं आ रहा था, उसके बारे में भी डिस्कशन करेंगे। और modbus और RS485 के बीच में बेसिक डिफरेंस आपको बताएंगे कि क्या होता है, ठीक है। और उसकी मेन में इस वीडियो का जो मेन मेरा एम है और जो पर्पस है वो है modbus का सर्किट समझाना कि हम माइक्रो कंट्रोलर से, क्योंकि देखो जब आप सॉफ्टवेयर पे प्रोग्रामिंग करोगे, programming is not a big task, programming बहुत बड़ा टास्क नहीं है। आपको बेसिक सर्किट को समझना है कि हम किस तरह से एक माइक्रो कंट्रोलर से डेटा को ले करके और हम फाइनल उसको modbus में देख रहे हैं, ठीक है। कौन कौन से उसके लिए ड्राइवर आईसी यूज़ होते हैं, किस तरह से हम अपने लैपटॉप के साथ कम्युनिकेट करेंगे, उसके बारे में आज थोड़ा सा बताएंगे आपको सर्किट लेवल पे बेसिक। प्रोग्रामिंग के लिए मैं नेक्स्ट वीडियो में लेकर के आऊँगा, जल्द ही वो वीडियो आ जाएगी, मोस्ट प्रॉबेबली एक दो दिन में आ जाएगी वो भी, वो भी वीडियो। उसमें मैं आपको प्रोग्रामिंग के बारे में बताऊंगा कि किस तरह से हम प्रोग्रामिंग करते हैं, ठीक है, modbus के लिए। और कोशिश करूंगा अगर मेरे पास कोई वैसा डिवाइस अवेलेबल हो, ठीक है। एक्चुअली मैं नहीं बताऊंगा, एक मेरा फ्रेंड है, दे विल गाइड यू कि how we can communicate, because उसके वो काफ़ी ज़्यादा इलेक्ट्रॉनिक्स में रहता है, उस एक्सपेरिमेंट करता रहता है, ठीक है। उसके बाद काफ़ी सारे कंपोनेंट्स और डिवाइसेस भी हैं, तो अगर उसके पास भी अवेलेबल होगा modbus के लिए तो वो डेफिनेटली वो गाइड कर, करेगा, ठीक है। तो मैं उसके भी इन्वाइट करूँगा एक दो दिन में एक वो इस वीडियो के लिए, ठीक है। तो बट मैं जो बात करूँगा आज वो सर्किट लेवल पे बात करूँगा। तो हम सबसे पहले ये समझेंगे कि what is the basic difference between Modbus and RS485। तो देखो दो चीज़ होता है, मैं जैसे कि बोलता हूँ UART communication protocol. UART communication protocol में क्या होता है, यूआर्ट एक कम्युनिकेशन प्रोटोकॉल है, उसे हम मतलब फिजिकली देख नहीं सकते हैं, ठीक है। यूआर्ट क्या है, एक थ्योरेटिकल पार्ट है, वो एक कम्युनिकेशन एक प्रोटोकॉल है, है ना, वो एक रूल है कि हमें आर एस फोर एट, अगर हम UART communication protocol use करते हैं तो उसमें हमारे पास दो तरह के सिग्नल होंगे, एक आर एक्स होगा, एक टी एक्स होगा, एक सिग्नल को ट्रांसमिट करेगा, एक सिग्नल को रिसीव करेगा, है ना, ये होता है। तो यूआर्ट कम्युनिकेशन क्या हुआ, एक थ्योरी का पार्ट हुआ, एक प्रोटोकॉल, एक रूल हुआ। प्रोटोकॉल मतलब क्या होता है, एक रूल होता है। बट अब हम यूआर्ट के एप्लीकेशन को देखेंगे तो फिर बहुत सारे एप्लीकेशन, लाइक अगर मैं बोलूँ तो I R sensor आप यूज़ कर सकते हो, आप G S M module use कर सकते हो, जो भी जी एस एम होते हैं, चाहे आप टू जी यूज़ करो, फोर जी यूज़ करो, ये सारे वर्क जो करते हैं वो किस पे करते हैं, आपके यूआर्ट कम्युनिकेशन पे करते हैं। बहुत सारे ऐसे एप्लीकेशन आपके modbus कम्युनिकेशन यूआर्ट के बेस पे काम करता है, आर एक्स और टी एक्स पे। बट इसके और भी आगे चल के भी इन फीचर्स इसमें ऐड होते हैं, आई सी ऐड होती है इसमें और ड्राइवर्स इसमें आ जाते हैं, ठीक है। तो उसी तरह से modbus भी जो है वो एक प्रोटोकॉल है, एक रूल है जो बताता है कि आपको मास्टर और स्लेव के बीच में किस तरह से कम्युनिकेट कराना है। मतलब अगर मेरे पास एक मास्टर है, एक मेरा मेन डिवाइस है, मेन डिवाइस करने का यहाँ पे क्या मतलब है, जब इंट्रोड्यूस किया गया था modbus Communication protocol को तो ये स्नाइडर ने किया था। किसने किया था, स्नाइडर ने किया था, ठीक है, modbus कम्युनिकेशन। तो इसने एक रूल दिया कि हम एक मास्टर यानी एक हमारा पीएलसी, क्योंकि स्टार्टिंग में जब इनिशिएट हुआ था तो ये पीएलसी के पर्पज़ के लिए हुआ था, तो एक हमारा पीएलसी होगा मास्टर, उसके साथ हम मल्टीपल डिवाइसेस को कनेक्ट कर सकते हैं, चाहे हमारे पास सेंसर हो गए, हमारे पास कोई मीटर हैं, लाइक अगर मैं थ्री फेज़ मीटर की बात करता हूँ, या फिर और हमारे पास मेजरिंग डिवाइसेस हैं, इन्वर्टर हैं, बहुत सारे हमारे पास डिवाइसेस हैं जिससे हम क्या कर सकते हैं, इंटरफेस कर सकते हैं और उसके डेटा को रीड कर सकते हैं modbus पे। आर टी डी यूज़ कर सकते हो, थर्मोकपल यूज़ कर सकते हो आप, है ना, बहुत सारे डिवाइसेस हैं इस तरह से, ठीक है। तो स्नाइडर ने यही दिया था कि हमारे पास एक मास्टर होगा और हम मल्टीपल स्लेव कनेक्ट कर सकते हैं। मल्टीपल स्लेव कितने कनेक्ट कर सकते हैं वो सारी चीज़ें मैंने आपको फर्स्ट, हमारे फर्स्ट वीडियो में मैंने बता रखी है कि कितने स्लेव होंगे, क्योंकि वो इंट्रोडक्शन का पार्ट था और आज के पार्ट में जो मैं कवर करूँगा वो बेसिक सर्किट लेवल पे कवर करूँगा, ठीक है। तो ये बेसिक कहानी है। तो हम जो देखेंगे आज की वीडियो में होगा क्या, वो उसके बारे में बात करेंगे कि modbus में जो हमारा मास्टर होगा वो किस तरह से डेटा को पूरा रीड करता है और फेच करता है, ठीक है, उसके बारे में हम बात करेंगे, ठीक है। तो वीडियो को कंप्लीट देखना है एट द एंड तक आपको, कि आपको भी इंटरेस्ट आए, बहुत सारे लोगों का था, ठीक है, डाउट। तो modbus क्या है, एक प्रोटोकॉल, एक रूल है जस्ट, और उसी का जो एक एप्लीकेशन है वो क्या है, RS485 है। गॉट माई पॉइंट. उसी तरह से बताया, ये एक एप्लीकेशन है, RS485 एक, एक सिंगल एप्लीकेशन है। जैसे कि आप बात करता हूँ, अगर मैं आप आई टू सी प्रोटोकॉल देखते हो तो आई टू सी प्रोटोकॉल के लिए आपको शिफ्ट रजिस्टर मिल जाएंगे। आई एक एप्लीकेशन को शिफ्ट रजिस्टर हो गया, एक एप्लीकेशन आपको हो जाएंगे फ्लैश मेमोरी के एप्लीकेशन आपको हो जाएंगे, है ना, बहुत सारे ऐसे ऐसे आपको एप्लीकेशन मिलेंगे, है ना। आपको फिर अलग-अलग रैम को आप कर सकते हो, इंटरफेस कर सकते हो। आप इसके लिए बी एम एस के आई सी को यूज़ कर सकते हो। एक आई सी आती है that is I P sixty five six five nine three, इस तरह से करके आई सी आती है, बी एम एस के लिए यूज़ करते हैं, बैटरी को बेसिक चार्ज और डिस्चार्जिंग को मॉनिटर करने के लिए उसमें भी यूज़ कर सकते हो। तो modbus एक प्रोटोकॉल है, उसका एक एप्लीकेशन है जो कि है RS485, और भी बहुत सारे एप्लीकेशन है, ठीक है। हम बात करते हैं चलो RS485 के बारे में कि RS485 से हम किस तरह से डेटा को रीड और राइट करते हैं, क्या ड्राइवर इनपुट होता है, क्या ड्राइवर इनेबल होगा, इस सभी चीज़ों के बारे में बात करेंगे। ए और बी का क्या मतलब होता है बेसिक, हम उसके बारे में भी बात करेंगे। अब फिर उसमें जो हम आईसी सेलेक्ट करेंगे वो करेंगे, आपको दो आईसी के बारे में बताऊंगा, एक बताऊंगा मैक्स 485 के बारे में, है ना, मैक्स 485 क्या है आईसी, और इसमें USB to RS485 converter की रिक्वायरमेंट होगी, USB to sorry TTL to RS485 converter की रिक्वायरमेंट होगी, मेजर आईसी कौन से होते हैं, बहुत सारी चीज़ें बताऊँगा आपको, वीडियो को लास्ट तक देखना बस, ठीक है। बहुत सारे आपको पॉइंट मिल जाएंगे यहाँ से, और आपको ये भी समझ में आ जाएगा कि हमारा माइक्रो कंट्रोलर से जो पूरा पूरा प्रोसेस हो रहा है वो किस तरह से हो रहा है। एक ब्लॉक डायग्राम के जस्ट रेफरेंस लेकर मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। तो सबसे पहले मैं ये बताता हूँ आपको कि जो हमारा modbus है, ठीक है, इसमें सबसे पहले आप ये समझो कि हमारे पास जो एक माइक्रो कंट्रोलर, लेट से <clears throat> हमारे पास, मैंने क्या किया, एक हमारे पास है माइक्रो कंट्रोलर, ठीक है, दैट इज़ एम सी यू. हम माइक्रो कंट्रोलर का तीन पिन को यहाँ पे यूज़ करेंगे for the Modbus communication protocol, और we can say that for the RS485 communication. हमारे पास है modbus कम्युनिकेशन, इसका जो हम यूज़ करेंगे that is R X T X, और कोई भी एक हम डी आई ले लेंगे, ठीक है। डी आई यहाँ पे एक्स में कर देता हूँ। डी आई का मतलब क्या हुआ, दैट इज़ डिजिटल इनपुट डिजिटल इनपुट, और एक्स क्या हुआ, एनी पिन। आप कोई भी पिन यहाँ पे यूज कर सकते हो माइक्रो कंट्रोलर का फॉर द पर्पस, ठीक है। अब किस पर्पस के लिए यूज़ होगा वो भी बताऊंगा। इसके लिए आपको दो चीज़ों की रिक्वायरमेंट है। पहला आपको चाहिए USB to RS485 converter, ठीक है। सेकंड चाहिए आपको RS485 to TTL converter. TTL का मतलब क्या होता है, जस्ट आपके TTL में चार लॉजिक होंगे। TTL के अंदर क्या होंगे, चार लॉजिक होंगे। एक आपका जो होगा वो होगा आपका TX, सेकंड आपके होंगे RX, थर्ड आपका होगा VCC या मैं बोलूँ प्लस फाइव वोल्ट, और फोर्थ नंबर पे जो आपके होंगे वो होंगे आपके ग्राउंड, ठीक है। दैट्स इट. ये TTL में चार ही पिन होते हैं, ये बेसिक काम होता है। तो हम सबसे पहले बात करेंगे about the RS485 to TTL, ठीक है। हम दोनों मॉड्यूल के बारे में पहले समझेंगे, उसके बाद मैं पूरा कंक्लूड कर दूंगा एक ही बार में, ठीक है, कि क्या होता है, है ना। एक ही बार में जब कंक्लूड करूंगा तो और आपको ईजी होगा, ठीक है। तो इस पार्ट, ये आप इस, इस पार्ट को भी मैं स्किप कर रहा हूँ क्योंकि इसे मैं थोड़ा लास्ट में रखूँगा, ठीक है। अभी जो मैं आपको बताऊँगा वो बताऊँगा सबसे पहले U S B, sorry, RS485 to TTL converter, ठीक है। RS485 to TTL converter के बारे में मैं आपको अभी डिस्कस करूंगा। तो देखो RS485 to TTL converter के लिए मैं एक IC यूज़ करूंगा, और उस IC का मैं जो हम यूज़ करेंगे, ये इसमें जो IC हम यूज़ करेंगे वो होगा हमारा मैक्स 485, काफ़ी पॉपुलर है, या आप यूज़ कर सकते हो SN seven five one seven one seven six, ठीक है। ये दो IC काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है और सबसे ज़्यादा SMD में यूज होती है, that is max 485, ठीक है। आप कोई भी ड्राइवर उठा के देखना जो कि उसमें ज़्यादातर होगी मैक्स 485। मैक्स 485 में क्या होता है बेसिक, ये 8 पिन की आपकी IC होती है, ठीक है। एक हो गया 8 पिन की IC हो गई, first, second, third, fourth, fifth, sixth, seven, eight, ठीक है। मैं नेमिंग दे देता हूँ 1 2 3 4 5 6 7 8, ठीक है। ये 8 पिन की क्या हुई, हमारी IC हो गई, ठीक है। इस 8 पिन में जो सबसे हमारा फर्स्ट नंबर का जो पिन होता है that is called RO। First pin क्या है हमारा RO, सेकंड पिन क्या है RE, ये पिन क्या है हमारा DE, ये पिन क्या है हमारा DI। 8 नंबर पिन जो है हमारा है VCC, ये है हमारा A, ये है हमारा B और ये है हमारा ग्राउंड, ठीक है। दिस इज कॉल्ड, ये हम IC ले रहे हैं दैट इज मैक्स 485, ठीक है। ये क्या है, मैक्स 485 IC है। मैक्स 485 IC क्या करेगा आपका बेसिक, इस IC को हम क्या करेंगे, हम इस IC को A और B के टर्म्स में है, ठीक है। RO जो होता है हमारा, RO का मतलब होता है basic, RO is your receiver output, RO is your receiver output. Receiver output कहाँ से आपका मिलने वाला है, तो रिसीवर आउटपुट जो आपको मिलेगा वो कहाँ से मिलेगा, माइक्रो कंट्रोलर से मिलेगा, कि हम वहाँ से आउटपुट को इनेबल करेंगे, ठीक है। रिसीवर आउटपुट को वहाँ से यूज़ करेंगे, ठीक है। सेकंड है हमारा आर ई इनेबल, ठीक है। ये क्या है हमारा आर ई इनेबल है, यानी ये भी क्या है, आउटपुट enable. Next pin जो है हमारा that is D E. What is D E? तो this is driver enable, driver enable pin है। नेक्स्ट हमारा है D I. D I is your driver input, input enable, ठीक है। D I is your driver input enable. अब आपको वीसीसी और ग्राउंड तो पता है। ए और बी क्या है आपका? ए जो है आपके that is non inverting, non in, non inverting. जब इसका इंटरनल आर्किटेक्चर आप देखोगे तो समझ में आ जाएगा। बी इज योर इन्वर्टिंग, ठीक है। देखो हो क्या रहा है, बेसिक रिसीवर आउटपुट आपको यूज़ करना है। ये जो तीन चार पिन है इसमें से आपको जो आर ई पिन है ये यूज़ नहीं होगा, ठीक है। This pin is not use, ठीक है। जब आप सर्किट भी डिज़ाइन कर लोगे, आप सेम सर्किट भी डिज़ाइन कर सकते हो, क्योंकि देखो ये वीडियो जब आप पूरा देखोगे ना तो आपको बहुत ही मज़ा आएगा और लास्ट में आपको समझ में आएगा, क्योंकि ये फ्लो में ही आप प्रोग्रामिंग करोगे कि किस पिन को मुझे हाई करना है, किस पिन को मुझे लो करना है, ठीक है। आर ओ आप समझ गए, दैट इज़ रिसीवर आउटपुट जो माइक्रो कंट्रोलर से रिसीव करेगा। आर यू ये है आपका ड्राइवर इनेबल। ड्राइवर इनेबल बहुत ही इंपॉर्टेंट पिन होता है क्योंकि ड्राइवर इनेबल को हम यूज करेंगे माइक्रो कंट्रोलर में। एक ये यूज होगा, एक ये यूज होगा, एक ये यूज होगा। आर ओ को हम यूज़ करेंगे, क्या यूज होगा एज एन आर एक्स, ठीक है, फ्रॉम द माइक्रो कंट्रोलर से जो हमारा आर एक्स आएगा। डी ई जो हमारा यूज़ होगा, यू यूज़ होगा एज अ टी एक्स, क्यों? क्योंकि हम दोनों पिन को इनेबल कर रहे हैं। रिसीवर से आउटपुट लेंगे माइक्रो कंट्रोलर से और ड्राइवर को हम इनेबल करेंगे जो हमारे इसका modbus के लिए काम करेगा, ठीक है। और एक ड्राइवर इनपुट इनेबल करने के लिए हमको जस्ट इसको इनेबल करना है, इसलिए मैं इस पर क्या करूँगा, ए एक्स दे दे रहा हूँ जो मैंने बताया था, एनी पिन, कोई भी मैं एक पिन लूँगा, इनेबल करने के लिए मैं इसे एक सिग्नल दे दूँगा, हाई हाई सिग्नल एक दे दूंगा, बाकी इन दोनों को मैं, मैं ऑपरेट कराऊंगा। ये बेसिक है हमारा मैक्स 485। TTL का मतलब अब क्या हुआ, अब देखो, अब मुझे TTL में कन्वर्ट करना है बेसिक, तो इस सर्किट को मैं क्या करने वाला हूँ, यहाँ से ये सारे कनेक्शन होने के बाद ए और बी आपका यहाँ से बाहर आएगा, ठीक है। ए और बी जो आपका बाहर आया, ठीक है, ए और बी क्या हुआ आपका बाहर आया। ई ए बी को आप क्या कर सकते हो, बेसिक यूज़ कर सकते हो। कहाँ, ए और बी पे आप कोई भी अपना डिवाइस यहाँ से लगा सकते हो। ये सपोज करो आपने एक डेवलपमेंट बोर्ड रेडी किया, आपने क्या किया, एक डेवलपमेंट बोर्ड रेडी किया just directly for the purpose of Modbus communication. एक आपने माइक्रो कंट्रोलर लेके बस एक डेवलपमेंट बोर्ड बनाया जिसका एक ही पर्पस था कि modbus कम्युनिकेशन में RS485 से डेटा लेना है। आप यहाँ पे लग, बना लिए, आपने बस मैक्स 485 एक आईसी लगाई और आपने सारा इनेबल कर दिया। यहाँ पे रेजिस्टेंस वगैरह भी लगेंगे, अभी पुल अप पुल डाउन करने के लिए हम रेजिस्टेंस भी यूज़ करेंगे। बस इतना ही आपको करना है एक सर्किट में, एक माइक्रो कंट्रोलर से आपको ऐड करना है। ए और बी आपको यहाँ से मिल जाएंगे, बट क्या इस ए और बी से आपको काम चलेगा? नहीं चलेगा। अब आपको डेटा को राइट करना, इस माइक्रो कंट्रोलर के अंदर आपको डेटा को राइट भी करना है। मैंने फर्स्ट वीडियो में बताया था फंक्शन कोड क्या होता है, कॉइल क्या होता है, कॉइल कैसे होता है, इनपुट के रजिस्टर कैसे देंगे, तो सारा पैरामीटर को हमें कॉन्फ़िगर करना है। तो हमें ड्राइवर पे ए और बी पे हमें सिग्नल को देना भी पड़ेगा, रीड भी करना है और राइट भी करना है, राइट भी करना है, रीड भी करना है, दोनों सिग्नल हमें ए और बी पे लेके आना है। समझ रहे हो बात को, ए और बी दोनों पे हमें लेके आना है। तो इसके लिए हमें रिक्वायरमेंट होगी, वो बहुत इंपॉर्टेंट है।
वो रिक्वायरमेंट होगी हमारा अनदर जो होगा, ठीक है, इसे ही हम बोलेंगे एज अ टी एक्स और आर एक्स हम यूज़ कर लेंगे, ठीक है, T X and R X, ठीक है, इसे ही हम यूज़ करेंगे। इसके बाद जो नेक्स्ट कंसेप्ट आएगा हमारा वो आएगा RS485 to what U S B, ठीक है, RS485 to USB Converter, ये हमारा फर्स्ट था और ये हमारा क्या सेकंड है। अब मुझे रिक्वायरमेंट होगी USB to RS485 Converter, ध्यान से सुनना, ठीक है। अब देखो RS485 के लिए मुझे चाहिए था ए और बी, ए और बी मुझे मिल गया। अब मुझे चाहिए USB connector, USB लगाने के लिए। तो अगर मैं सिंगल बोर्ड से ही केवल ऑपरेट करना चाहता हूँ, एक मैं डेवलपमेंट बोर्ड रेडी करना चाह रहा हूँ और मैं चाहता हूँ उस बोर्ड में ही मैं डायरेक्ट एक USB प्लग करूँ और मेरे को डेटा पूरा मिल जाए, मैं कन्फिगर करूँ, सब कुछ करूँ। ए और बी पिन मैंने निकाल लिया, यहाँ से मैं एक ए दे दिया और यहाँ से मैंने जस्ट क्या किया कि मैंने एक यहाँ से लेकर के एक बी पिन निकाला, एक कनेक्टर यहाँ लगाया कि मेरा कोई भी यहाँ से इनपुट कनेक्ट हो जाए ए और बी, ठीक है। और अब मैं क्या किया, ठीक है, ये मेरा ग्राउंड है और ये मेरा मान लो लेट से कि प्लस फाइव वोल्ट का मैंने सप्लाई दिया। अब मैं चाहता हूँ कि मेरे को यूएसबी का भी सप्लाई उसी सेम डेवलपमेंट बोर्ड में हो, तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे एक और आईसी लगाऊंगा जिसका नाम होगा C H three three four one, या ये आप देख लेना कौन सा एक आईसी आता है, ध्यान मुझे नहीं आ रहा नाम, ठीक है। अब वो आईसी आप देखना, ये आईसी जो होता है बेसिक, ये होता है आपका यूएसबी ड्राइवर, ठीक है, यूएसबी ड्राइवर आईसी होता है। इस ए और बी को हम क्या करेंगे, उठा के ए और बी यहाँ लगा लेंगे, ठीक है। तो ये हमारा, और यहाँ से फिर मुझे मिल जाएगा सिग्नल, ठीक है, यहाँ से मैं सिग्नल ले लूँगा, ठीक है। यहाँ पे मैं ये लगा दूंगा एक यूएसबी कनेक्ट, ठीक है, यूएसबी कनेक्टर एक मैं लगाऊंगा और सीधा यहाँ से ए बी इनपुट दिया, यहाँ से कंट्रोल करने के लिए यहाँ पे मैं भी रजिस्टर वगैरह भी लगाऊंगा क्योंकि ये सर्किट डिज़ाइनिंग का पार्ट है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। जस्ट मैं आपको समझा रहा हूँ कि क्या लॉजिक हो रहा है। ए और बी जैसे यहाँ से मैं यूएसबी लगा के प्रोग्राम भी डाल सकता हूँ, सिग्नल को रीड राइट भी कर सकता हूँ। ए और बी से मैं क्या से क्या कर सकता हूँ, इस ए और बी से, इस ए और बी से मैं इनपुट भी ले सकता हूँ। मतलब हमारा यहाँ भी डिवाइस लगेगा, यहाँ भी लगेगा, तो एक ही डेवलपमेंट बोर्ड में मैं क्या कर सकता हूँ, दोनों का दोनों यूज़ कर सकता हूँ। समझ में आ रहा बात? अगर नहीं, अगर नहीं तो मुझे चाहिए होगा फिर यूएसबी, जो भी मैंने आपको बताया USB to RS485 to USB Converter, उसमें फिर आपको एक लगाना पड़ेगा क्या, एक लगाना पड़ेगा आपको मैक्स 485, और ये जाएगा सिग्नल किस पे, ये जाएगा आपका यूएसबी ड्राइवर, ये जाएगा यूएसबी ड्राइवर, और ये ए और बी सेम यहाँ पे आएगा, ए और बी बाकी सिग्नल की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ए और बी यहाँ आएगा और यहाँ आपके लगेंगे USB connector, USB connector. Same चीज़ होगा, ए बी को यहाँ उठा के लगाओ और यहाँ से यूएसबी लगाओ। एक आप छोटा सा डिवाइस देखते हो, आप यहाँ पे देख रहे हो मैंने पिक्चर लगा रखी है, एक छोटा सा डिवाइस आता है USB to RS485 Converter, वो भी आप लगा सकते हो। इस तरह का ये प्रोसेस होता है पूरा, ठीक है।
तो ये चीज़ें होती हैं। अब मैंने आपको बताया था कि माइक्रो कंट्रोलर, अब मैं अब यहाँ क्या करता हूँ यहीं पे आपको बताऊँगा, ठीक है। अब क्या होगा देखो, बस वीडियो यहीं पे मैं लास्ट करूँगा, ठीक है। यहाँ पे मैं, ये है हमारा माइक्रो कंट्रोलर और यहाँ से हम निकलेंगे तीन पिन, एक होगा हमारा आर एक्स, एक होगा टी एक्स और एक होगा डी आई. यहाँ पे एक्स देता हूँ, कोई भी आप पिन लो, लेट्स से कि मैं पिन नंबर फोर ले लेता हूँ, ठीक है। पिन नंबर फोर लिया, आर एक्स को मैं कनेक्ट करूँगा आर ओ पे, टी एक्स कनेक्ट होगा मेरा डी ई पे और ये मेरा जाएगा डी आई पे, ठीक है। इनेबल, बेसिक इनेबल होगा, आप इसका डेटा, डेटा शीट एक बार पढ़ना, आपको क्लियर हो जाएंगी। उसके अकॉर्डिंग हम क्या करेंगे, आर एक्स टी एक्स पे सिग्नल जाएगा और डी आई फोर पे हम क्या करेंगे, एक बार ड्राइवर इनपुट को इनेबल करके छोड़ देंगे, ठीक है, जब तक वो सर्किट चलेगा। तो ये बेसिक काम होता है हमारा R S four five to T T L. इस तरह से काम होता है बेसिक सर्किट लेवल पे। अब आप समझ रहोगे कि कहाँ पे आपको सिग्नल को इन करना है, कहाँ पे आउट करना है, कहाँ पे आपको सिग्नल भेजना है, ठीक है। इसके बाद मैं एक वीडियो लेकर के आऊँगा दैट इज, दैट इज मैं जिसमें बात करूँगा अबाउट द डेटा रेट के बारे में कि डेटा का जो फ्रेम रेट होता है वो कैसे होता है, ठीक है। डेटा का जो फ्रेम रेट होता है कि हम किस तरह से सिग्नल को हाई लो करते हैं, उस सिग्नल के अकॉर्डिंग आप समझोगे। सिग्नल का मतलब होता है बेसिक जस्ट अ वोल्टेज, उसके अकॉर्डिंग आपको चीज़ें और भी क्लियर हो जाएंगी, ठीक है, ठीक है। तो इस तरह से आपको चीज़ें क्लियर होंगी। बाकी जो डेटा फ्रेम रेट का था, फंक्शन कोड क्या होता है, रीड राइट ऑपरेशन किस फंक्शन पे होगा, वो सारे मेमोरी के जो मैपिंग थे वो मैंने आपको बना के बताए थे। जब मैंने मैं पूरा प्लेलिस्ट दे दूंगा, आपको चेकआउट कर लेना। आई थिंक वो सेकंड वीडियो, सेकंड थर्ड वीडियो में था फंक्शन कोड वगैरह के बारे में जो मैंने डिस्कस किया था, वो वीडियो भी आप एक बार देखना, ठीक है। थोड़ा सा वीडियो में हो सकता है ब्लर हो क्योंकि उस समय मेरे पास कुछ सेटअप नहीं थे, मैं जस्ट यूँ ही रिकॉर्ड कर रहा था। अभी थोड़ा सा है तो थोड़ा सा लाइट वाइट थोड़ा सा सही मिल जाता है, बहुत अच्छा सेटअप नहीं बट हाँ ठीक है, मैं कंफर्टेबल फील करता हूँ और आपको समझ में आना चाहिए चीज़ें, ठीक है। तो इस तरह से हम बेसिक क्या करेंगे, काम करते हैं, पूरा का पूरा हमारा वर्क होता है। अभी मैं बाकी क्या होगा कि आपको कौन से रजिस्टर, जैसे कि बताया कि रजिस्टर में क्या इन करना है, राइट करना है, वो डिपेंड करेगा कि आप कौन से स्लेव को यूज़ कर रहे हो। क्यों मास्टर स्लेव से ये मत समझो कि मैं एस पी आई कम्युनिकेशन बता रहा हूँ, ये मास्टर स्लेव modbus कम्युनिकेशन का है, ठीक है। modbus कम्युनिकेशन का प्रोटोकॉल है जिसका एक एप्लीकेशन है जो मैं बताया अभी, that is R S four eight five. तो इसके अंदर आपको पूरा कॉन्सेप्ट समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो जब आप प्रोग्रामिंग करोगे तो स्लेव, जब आप जो भी आप स्लेव लोगे, अगर उस स्लेव के अंदर अगर आपको modbus का प्रोटोकॉल फंक्शन दिया हुआ है तो बाय तो वो कंपनी आपको डेटा शीट प्रोवाइड करेगी, जिस डेटा शीट के अंदर आपको क्या पूरे रजिस्टर के पैकेट मिलेंगे और उसी रजिस्टर के पैकेट को आप क्या करोगे, अपने प्रोग्रामिंग में फिट करोगे कि इस वाले पैरामीटर पे ये बिट की, ये बिट बाइट की वैल्यू हमारे पास गई, मान लो it's zero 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 one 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 zero गया, ये सिग्नल गया, ये बिट मैंने एक डेटा भेजा, अब उस डेटा पे क्या वैल्यू है उस रजिस्टर, उस स्लेव के अंदर, वो डेटा हमें वहाँ से उठा के देगा। तो ये डिपेंड करता है प्रोग्रामिंग में जब आपकी कौन से स्लेव यूज़ कर रहे हो, ठीक है, उस स्लेव के अकॉर्डिंग हम डेटा को क्या करेंगे, रीड और राइट करके फेच करेंगे, ठीक है। तो ये बेसिक आपको समझ में आया होगा। थोड़ा सा modbus का इंटरनल आर्किटेक्चर मैंने बताया कि किस तरह से हमारा सर्किट होता है, थोड़ा सा प्रोग्रामिंग का कॉन्सेप्ट बताया कि बाकी चीज़ें मैं और भी क्लियर करूंगा अभी, जैसे जैसे नेक्स्ट वीडियो लेकर के आऊँगा प्रोग्रामिंग के बारे में तो प्रोग्रामिंग पे ही बात करूँगा। बट इससे नेक्स्ट वीडियो जो लाऊंगा वो एक मैं डेटा रेट पे लेके आऊँगा, ठीक है, हाँ, डेटा फ्रेम के बारे में, वो एक बार आप देखना कि हम डेटा को किस तरह से भेजते हैं और रिसीव करते हैं, ठीक है, सिग्नल पल्स कैसे जा रहा है आ रहा है, ठीक है, ये सब चीज़ों के बारे में आप देखोगे तो आपको थोड़ा सा और क्लियरिटी मिलेगी। बाकी मेरे चैनल पर बने रहो इस तरह की वीडियो देखने के लिए। तब तक के लिए good bye, take care, thanks for watching this video, thank you very much.